हेलो दोस्तों मेरा नाम है सुमंत और अजम दिस्स करेंगे वो MCQs जो फ्रेम किये गये हैं 23 और 24 अक्टूवर के करेंट अफेर से दोस्तों हमारे इन वीडियो के PDF आप डालोड कर सकते हैं इस Facebook पेज से जिसका लिंक मैंने नीचे description में दे दिया है आपके मन में कोई भी सवाल हो कोई भी दुबधा हो आप मुझे भेज सकते हैं मेरे email ID पर दोस्तों हमने SSC के लिए bank exam के लिए और जो दूसरे government exams हैं उनके लिए pain drive course लाँच किया है आप हमार इन course से सुखर सकते हैं हमारे website लिए करके या फिर आप हमें call कर सकते हैं इन numbers पे दोस्तों हमारा पहला सवाल है RTI Act पर, Right to Information Act पर ये news दोस्तों आई थी दहिंदू में जिसमें कहा गया है कि why exempt CBI जो CBI है उसको RTI Act से exempt क्यों किया जाए ये जो RTI Act है उसे बहर क्यों रखा जाए तो सवाल देखते हैं हम लोग RTI पर RTI makes it obligatory on the part of public authority to maintain records to facilitate RTI दोस्तों इसमें कुछ terms आते हैं पहला term है public authority हम लोग किनहे public authority मानेंगे वो authority जो हमारे देश के legislative के द्वारा मतलब कि हमारे देश के parliament के द्वारा अस्थापित किया गया है जो state के legislative है उनके द्वारा स्थापित किया गया है जो constitution है उसके द्वारा स्थापित किया गया है directly और indirectly ध्यान दिजेगा दोनों cases में उन्हें हम क्या मानेंगे public authority मानेंगे दोस्ता होता क्या है कि आपका जो RTI application है वो देते हैं आप PIO को और वो आपको information मिलती है तो दोस्ता है जो RTI act है वो ये कहता है कि सरकार जो है वो information को arrange करेगी इस तरह ताकि जो लोग है जो जनता है उनको information प्रवाइड करने में सहूलियत रहे फर एक्जामपल RTI act ये कहता है कि जो सरकार है वो जो documents है उसको वो digitize करेगी तभी तो असानी होगी देने में है ना तो RTI makes it obligatory on the part of public authority to maintain records to facilitate RTI मेरा पहला सही है दोस्तो RTI act ये भी कहता है कि जो सरकार है उसको पहले से ही जितना ज्यादा हो सके उतना information disclose कर देना है जनता को दे देना है अपने website पर ही ताकि जो RTI applications है उनको file करने की जरूरत ही ना पड़े लोग application का file करते है जो उनके पास information नहीं होती है ना अगर हम पहले ही सब कुछ बता देंगे उन है तो जो application का file होगा है ना सरकार पर load कम पड़ेगा अगला line है दोस्तों की information that can be available to any legislative body shall also be made available to any person when asked or otherwise दोस्तों जी हाँ बिलकुल या line सही है तीसरा देखें NGOs including those which receive financial aids जो NGO financial aid receive करते हैं government से वो RTI के अंतरगत नहीं आते क्या आते हैं जी बिलकुल आते हैं मैंने भी तु कहा कि जो NGO भारत सकार के द्वारा directly or indirectly financed किये जाते हैं वो सब public authority कहलाएंगे और वो सब RTI के अंतरगत आएंगे मेरा third है जो गलत है क्यों क्योंकि मैंने यहां पर कह दिया not covered अगर मैंने कहा होता कि they are covered तो third line भी सही होती समझगे बात तो दोस्तों यहां तो मेरा अंसर कहा है मेरा अंसर यहां पर one and two क्यों पूछ रहा है क्योंकि एक करेक्ट कौन सा है मेरा अंसर यहां पर be one and two only दोस्तों अभी मैंने पिछले वीडियो में जो RTI का जो section 8 है RTI Act का section 8 है उसका मिंटिस किया था सवाल कह रहा था यह कि दोस्तों आपने RTI application फाइल किया मगर कुछ ऐसे cases होते हैं जिनमें जो authority है वो आपको information देने से refuse कर सकते हैं तो यह जो power दी गई है उन authorities को किस section के अंतरगत दी गई है वो दी गई है section 8 के अंतरगत section 4 deals with voluntary disclosure by public authority अपने आप disclosure करना उन information को यह deal करता है section 4 जो section 8 है दोस्तों RTI Act का वो यह कहता है कि जो matters होंगे जो exempt किये जाएंगे disclose करने से यह कौन करता है section 8 करता है मेरा answer है यहाँ पर C अगला सवाल दोस्तों है CIC पर Central Information Commission पर during an inquiry of a complaint no public record may be withheld from the commission on any ground के अबद सही है जी हाँ दोस्तों अगर किसी complaint में को inquiry चल रही है तो जो भी document के जरुएत पड़ेगी वो सब CIC को देनी पड़ेगी Central Information Commission को देनी पड़ेगी मेरा पहला सही है When a public authority does not conform to the provisions of RTI, Commission can respond by imposing penalty के बाद सही है दोस्तों वो उस पर penalty impose नहीं कर सकता CIC केवल recommendation दे सकता है उसको मानने न मानने का जो छूट होगा वो भारत सरकार को होगा समझ रहे है तो मेरा second है जो गलत हो गया मेरा answer है A अगर दोस्तों ऐसा होता तो जो political parties हैं जिनके बारे में judgment दिया है CIC ने कि वो public authority है और उन्हें जो RTI इसके दर जाना चाहिए वो अब तक पूरा हो चुका होता समझ रहे हैं तो यह है बात यह है पूरी news यह है RTI के बारे में सवाल अब हम देखेंगे दोस्तों की यह है जो भितर का निका जो पार्क है उसके बारे में हमने सवाल दिखा है हमने सवाल फ्रेम किया है इस पार्क has reasons to cheer क्या reason है इसे आपढ़ सकते हैं इस news को यह दहिंदो में आया था दोस्तों तो यह सवाल आया कि इफ यू वांट तो सी घड़ियाल इन देर नैचुरल हैबिटेट विच वरन दे फोलोईंग इस बेस्ट प्लेस तो विजट यह जो सवाल है इसका जो सिरसी ता मतलब दोस्तों यह पूछ रहा है आपसे कि आप इन चारों में से किस जगह घड़ियाल को उनके नैचुरल हैबिटेट में नैचुरल आवास में देख सकते हैं कहां पर आप देख सकते हैं आपको यह बताना है इसका जवाप आप मुझे दीजे नीचे मैं देखता हूँ दोस्तों आगे वाले सवाल को आपको मैंने यहाँ पर दिये हैं दो लाइन गहिर माथा बीच और मेरिन सेंच्वरी लाइस टू देख स्वांप रीजन कवर विथ कैनोपी ओफ मैंग्रोफ रॉम दे बे ओफ बेंगौल दोस्तों यह दो लाइन हमने दी है आपको एक नैचनल पार्क में आपको यह बताना है कि वो नैचनल पार्क कौन सा है सबसे पहले आप इलुमिनेट करना शुरू कीजिए गहिर माथा बीच यह कहां है दोस्तों यह गहिर माथा बीच है उडिसा में मैरिन सेंच्वरी लाइज टू दे इस ओफ दे शिस नैशनल पार्क यह नेशनल पार्क इसके ऐस में है यह यहां पर कहीं होगा है तो इसका मतलब यह है कि यह जो पार्ख है अगर इंडिया ऐसे है इंडिया आपको मैंगोव भी मिलेंगे अब देखिए अगला यह सबसे बड़ी हिंट दी गई आपको दोस्तों जो salt water crocodiles है वो आपको मिलेंगे कहाँ यह जो पार्क है नहीं उडिसा वाला कौन सा भितरकानिका नेशनल पार्क यहाँ पर आपको जो है वो salt water crocodile मिलेंगे मेरा अंसर है C दोस्तों यह कहाँ है यह उडिसा में स्थित है उडिसा यहीं पर तो है इसके इस्चोर पर है ना दोस्तों यह जो यह भितरकानिका नेशनल पार्क है वो भितरकानिका वाल्ड लाइफ सेंचूरी के अंदर है इसका जो core area है उसमें इसको declare किया गया है national park since 1998 उन्हें ठाने में declare किया गया था इसको दोस्तों यहाँ पर salt water crocodile के अलावा जो white crocodile है वो आपको दिखेगा जो Indian python है वो दिखेगा king cobra, black ilbis, फिर जो darters है वो दिखेंगे अगला सवाल दोस्तों हमने अपसे पूछा है कि which of the following national parks are also designated as marine protected area दोस्तों यह जो protected area होते हैं वो क्यों बना जाते हैं वो बना जाते हैं जो हमारे जो flora and fauna है उसको conserve करने के लिए तो जब भी हम किसी marine area को हम declare करते हैं protected area इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि यह ocean का वो पार्ट है जहाँ पर human activity को ज्यादा restrict किया गया है surrounding water के मुकावले जो आजपास के जो water है उसके मुकावले यहाँ पर इस marine park में जो human activity है वो ज्यादा strictly regulate किया गया है तो आपको इन में से चुनना है इन पाचों में से आपको चुनना है कि इन पाचों में से कौन कौन है जो marine protected areas है तो दिखिए हम ने आपको दिया है यहाँ पर पूरी list marine गल्फ अफ कच्छ वाला बेतर कानिका यह गल्फ अफ मनार मेरीन वाला सुंदरवन कैमबेल बे और क्या है गलाथिया महत्मागान है मेरीन फिर है middle button island mountain heritage north button island रानी जहासी saddle peak and south button island यह सब क्या है दोस्तों यह सब marine park यह protected areas है तो दोस्तों इनमें से first, second, third, fourth and five यह पाँचों के पाँचों जो है वो marine protected area है मेरा answer यहाँ पर क्या D is correct अगला सवाल दोस्तों यह है आपको दिये है हमने तीन लाइन आपको पहचानना है कि इनमें से कौन सा है जो correct है National mammal of India is nilgribul के बाद सही है दोस्तों हमारा national mammal जो है वो हनुमान लंकूर है है समझें निलगribul नहीं है मेरा पहला गलत हो गया National heritage animal कौन सा है हाथी है elephant National protected area कौन सा है दोस्तों यह line जो है मैं आपको ऐसे ही दिया था confuse करने के लिए third गलत है मेरा second है जो सही है national heritage animal elephant है अंसर क्या दोस्तों अंसर है यहाँ पर B National animal क्या है royal Bengal tiger national heritage animal elephant national mammal कौन सा हनुमान लंकूर national aquatic animal पर यूपे से question पूछ चुका है कौन सा है गंगेटिक river dolphin यह दोस्तों जो यह जो dolphin है वो फ्रेश वाटर के dolphin है मतलब कि यह साफ पानी की मीठे पानी की dolphin है national bird पिकॉक national flower lotus दोस्तों ऐसे इंडिया airbook type के सवाल आते रहते हैं इनको याद रखना मुश्किल है इसलिए हम इस पर सवाल फ्रेम किया है याद रहे आप सवाल उहां पर जाकरके गलती ना करें दोस्तों न्यूज आई है कि डेंगू टॉल इन बेंगाल नाव 34 डेंगू समरने वाले को संख्या बेंगाल में 34 हो गई है तो जो डेंगू है और दूसरी बिमारियां वेक्टर से जो फ्यलती हैं वेक्टर का मतलब क्या मतलब वह चीज為 वह जीव जनुत्व वह बिमारियों को फ्यलाते हैं तो दूस्तों सवाल आया था 2015 मिए कि जो h1-n1 वायरस है जो की नूज में आते रहता है with reference to which of the following disease यह जो virus है वो कौन सा disease से संभन्धित है AIDS, bird flu, dengu, swine flu आसान सा सवाल है आपको बताना है इसका answer दोस्तो हम लोग सवाल देखते हैं dengu से संभन्धित और उसका जो vector है mosquito जो है उससे संभन्धित which of the following can be transmitted by blood transfusion सर वो सब तो सही है हमको पहले यह बताए कि जो transfusion होता है इका होता है देखो यह जो blood transfusion होता है इसका मतलब यह है blood को transfer करना human body में it is an act of transferring donated blood blood products और other fluid into circulatory system of a person or an animal दोस्तों जब भी बिमार पढ़ते हैं तो कभी पानी चढ़ता होगा उससे हम लोग क्या कह सकते हैं transfusion कह सकते हैं ठीक है अगर खुण चालता है तो से हम लोग कहेंगे blood transfusion तो blood transfusion से कौन सी बिमारियां फैल सकती है malaria, hepatitis C, HIV दोस्तों तीनों फैल सकता है malaria भी, hepatitis C भी और HIV भी दोस्तों HIV का full form है human immunodeficiency virus ठीक है तो देहां दीजेगा जब हम लोग blood को transfer करते हैं तो क्या होता है जो pathogen होता है वो person में प्रवेश कर जाता है जो लोग हमें प्रवेश कर जाता है तो दोस्तों अगर आप से मैं simple सा सवाल पूछूं कि ये जो blood transfusion है इनसे कौन-कौन से जो जीव जनतु है वो pass कर सकते है वो फैल सकते है bacteria जी हाँ जी फैलेगा virus जी हाँ जी बिल्कुल फैलेगा HIV virus होता है prions ये भी फैलेगा और parasites ये भी फैलेंगे ये चारों के चारों blood transfusion से फैलेंगे दोस्तों जो paracetic disease वो कुण-कुण से है वो है malaria और lemon cyst ये तो है paracetic disease और दोस्तों viral disease है मतलब कि जो disease virus से होता है वो कौन सा है डेंगू है hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C and human HIV है वो क्या है ये भी एक viral disease है चलिए अगला सवाल दोस्तों काफी आसान सा है आपको ये बताना है कि इन में से कौन सा है जो vector born disease है दोस्तों health जो है वो UPSC का favorite section है prelims में भी और mince में भी तो देखिए सबसे पहले दिखते हैं कि vector क्या होता है vector are living organisms धहन दिजएगा वो जिन्दा होंगे that can transmit infectious disease between human or from animal to human ठीक है दो मनुष्यों के बीच में जो disease है उनको transfer करेगा या एक मनुष्य या दूसरा animal के बीच में ये transfer करेगा ठीक है तो इसे में लोग कहते हैं vector उसका जिन्दा होना जरूरी है तो देखे जो mosquito होता है that is the best non vector उसके अलावा जो टिक्स है flies मतलब मक्हिया है sand flies फ्लियाज जो bugs होते हैं जो aquatic snails होते हैं वो सब क्या है वो सब vector का का काम करते हैं बीमारियां फैल आते हैं तो क्या है दोस्तों जीका है ना और देखे जो इंसे इंसनिफिलाइटिस है वो क्या दोस्तों ये भी है डेंगू भी है दोस्तों AIDS जो है वो vector born disease नहीं है मेरा फूर्थ है जो गलत है अगर मच्छर काटता है तो उससे इंस नहीं फैलता क्यों नहीं फैलता अभी मैं तुरत बताऊंगा आपको दो कारण है मेरा फूर्थ है जो vector born disease है अब दोस्तों आपको मैं ये बताता हूँ कि इनके अलावा और कौन कौन सा है काला अजार चिकन गुनिया ये सब क्या है ये सब vector born disease है येलो फीवर जीका सैंडी फ्लावर फीगर फीवर प्लेग दोस्तों मच्छर से क्यों नहीं HIV फैलता दो कारण है पहला ये कि वो आपके body में inject करता जिससे आपको वहां पर खुजली होती है दोस्तों जो saliva होता है मच्छर का उसमें antiviral factors होते हैं जिससे कारण से जो HIV है वो वहां पर नहीं फैल पाता वो transmit नहीं कर पाता HIV को दूसरा कारण दोस्तों ये है कि जो जब भी मच्छर काटता है आपको तो जो blood है देखिए यह पहला आदमी था इसको मच्छर काटा ठीक है वो मच्छर जा करके जब इसे काटेगा न तो इस आत्मी का जो blood है वो इस आदमी में परवेश नहीं कर रहा क्यों कि मच्छर है जो blood खिचता है और केवल saliva ही inject करता है वो blood inject नहीं करता ठीक है तो ये दोनो कारण है कि मॉस्कीटों के कारण HIV क्यों नहीं फैलता काफी important जनका रही थी आपको जनने चाहिए थी चलिए अगला सवाल एडिस एजप्टी मॉस्कीटों से कौन कौन सी disease transmit होती है आपको ये बताना है जीका वायरस disease डेंगू, चिकन गुनिया, Hepatitis B दोस्तों इन में से ज जीका वायरस, डेंगू, चिकन गुनिया, वेस्ट नायल फीवर और येलो फीवर ये पांचों के पांचों transmit होते हैं by इस एडिस एजप्टी मॉस्कीटों, हेप्टाइटस भी नहीं होता, मेरा फोर्थ गलत है, मेरा 1, 2, 3, 3 है, मेरा answer है C, ठीक है, दोस्तों जीका वायरस जीका वायरस के बार में हमने आपके यहां पर दी हैं, क्योंकि काफी नीज में था, जीका वायरस gets its name from जीका फोरेस्ट, जो की यूगांडा में है, कहां है, यूगांडा, अफरीका में है, ठीक है, बाकी बात ने इसका symptom का है, मैंने पर मेंशन कर दिया है, आपको मन है, प ठीक है, मेरा पहला गलत हो गया, the park is home to salt water crocodile, हाँ जी बिल्कुल सही है, यह salt water crocodile का home है, मेरा second सही है, मेरा answer क्या है दोस्तों, B, to only is correct, क्योंकि पूछ रहा है कौन सा, correct है, आपको बताना है अगला सवाल कि जो national park in India है, it comes under IUCN category 2 protected area, क्या बात सही है, जी हाँ दोस्तों बिल्क समंडीन मध्य परदेश, जी हाँ जी, 1936 में भारत का पहला national park बनाया गया था, हैली नेशनल पार्क जिसे अब हम जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के नाम से जानते हैं, जो की उत्तरा खंड में है, मेरा second सही है दोस्तों, अच्छ देखिए, यह जो पार्क है वो मध्य पर अगला सवाल दोस्तों दीखिये, environment सही है, आप में से किसी दोस्तने हमें कल message किया था कि सर आप environment पे कुछ questions include कीजी, इसलिए हमने यह questions include किया है, आज के session में, तो सवाल देखिए, mangrove forest पर है, a mangrove is a shrub or a small tree that grows in coastal saline और breakfast water, क्या बात सही है, जी हाँ दोस्तों, उस water में जहाँ पर, जो देखिए, ये है समुद्र, ये है, देखिए, ये है क्या, ये जमीन है, यहाँ पर समुद्र है, तो दोस्तों, यहाँ पर जो जंगल होता है, उसे हम mangrove tree होते हैं, इसकी जड़े, पानी के अंदर होती है, मेरा first सही है, तो दोस्तों, जो पानी के अंदर होती है, तो उन्हें कहां से मिलता है oxygen, उन्हें कम oxygen में रहने की आदत होती है, वो उसके लिए adapted होते हैं, मेरा second भी सही है, मेरा answer है, यहाँ पर C, both 1 and 2 are correct, अगला सवाल दोस्तों, यह है कि जो हमारा ecosystem है, वो हमें कई तरह की services provide करता है, प्रोविजने services, supporting services, कल्जरी services, आपको यह बताना है, कि इन चारों में से कौन सा एक regulating service नहीं है, जो ले देखते हैं, maintaining water quality, मतलब कि जो water की quality है, उसको यह regulate कर रहा है, पॉलनेशन को regulate करता है, जो carbon, देखिए, इसका मतलब यह होता है दोस्तों कि जो carbon है, वो किस तरह संचित होता है हमारे ecosystem में, उसको यह regulate करता है, अगर हम tree ज़्यादा लगाएंगे तो ज़्यादा carbon store होगा हमारे जंगलों में, climate and local weather regulation, दोस्तों यह सब है जो regulating services हैं हमारे ecosystem क तो देखिए, यहाँ पर पहला तो सही है, second भी सही है, और जो D भी सही है दोस्तों यहाँ पर nutrient recycle जो है वो एक regulating service नहीं है, यह एक supporting service है यहाँ पर second वाले पढ़िए इसमें, nutrient recycle जो है वो एक supporting service है, मेरा C है जो गलत है, क्या पुछ रहा था, which is not a regulating service, मेरा answer यहाँ पर C क्यों सक्षन से, GDP shows how much value is produced within the boundaries of a country by both citizen and foreigner, GDP क्या होता है, दोस्तों एक देश की परिधी के अंतरगत, देखिए यह है भारत देश, ठीक है, इस देश की boundary के अंतर, एक साल में जितना good और service produce किया जाएगा, उसका जो monetary value होगा, उसे हम लोग कहते है, GDP, gross domestic product, ठीक है, यह जो good और service produce के जाएगी, वो इस देश में रह रहे है, इस territory में रह रहे है, citizen के द्वारा भी हो सकता है, और foreigner के द्वारा भी हो सकता है, इसलिए मेरा पहला है, जो सही है, माल लगते हैं कि कोई विदेशाद में यहाँ पर, gross national product, it is the, it measures the value of the output produced by the nationals of one country, both within the national boundaries and outside, दोस्तों यहाँ देखिये, जो GDP था, उसमें हमने जो territory थी, उसको limit कर दे थी, मगर जो GNP है, उसमें जो nationality है, उसको हम लोग limit कर देंगे, मतलब की, जो लोग भारत के हैं, उनके द्वारा जो goods and services produce की जा रही हैं, उनको हम count करते हैं GNP में, वो लोग वो भारती है, या तो भारत देश में रह रहे होंगे, या किसी और दूसरे देश में रह रहे होंगे मेरा पहला और मेरा दूसरा दोनों सही है, मेरा answer है यहाँ पर C, both 1 and 2 are correct, इतना बताने के बाद अगर आप GDP और GNP पर सवाल गलत करके आते हैं, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, बच कर रही हैगा, अगला सवाल देखिए, which are the following pairs is are correctly matched, भितर कनिका नेशनल पार्क कहा ह यहाँ गलत है, यहाँ बादानाई मेरा पहला गलत है, मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, मैंने जट से अंसर गा डिया, C क्यों कि जो B है B में 2 तो है ही नहीं यहां तो 3 औन 4 है B है C में मेरा नसर है क्या C दूसरा और चौथा यह है जो सही है क्यों क्योंकि B aindaipur National Park करला में नहीं है यह करनाटका में है कहां है करनाटका में है तो दुस्तो ये था हमारा आज का वीडियो कैसे लगा आपको अब हैं बताईए अब हम मिलते हैं दुस्तो अगले वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग टेक केर